हलो दोस्तो मेरा नाम आमीर है और आप देख रहे हैं आमिर बुलोग यूटूब चेनल तो दोस्तो आपका अमारे यूटूब चेनल में स्वागत है उम्मीद है दोस्तो आप लोग अच्छे ही होंगे तो दोस्तो आज मैं आपको गदर एक फ्रेम कथा की फिलिम सुटिंग लुकेशन दिखाने वाला हूँ और दोस्तों जब 2001 में आई थी ये फिलिम दोस्तों और मैं आपको बता दूँ दोस्तों इसमें स्टार कास्ट की बात करें तो इसमें जो है सनी देवल पाजी थे और जो है वहीं पर आज हम जाने वाले हैं और सुटिंग को करेंगे एक्स्प्लोर और आपको सीन भी मैच करवाएंगे सब कुछ इसी वीडियो एक प्रेयम कता की दोस्तों दोस्तो मैं आपको बता दूँ गदर एक प्रेम कथा 2001 में आई थी जो बहुत ही ब्लॉक बास्टर मुवी थी जो आज भी लोग पसंद करते हैं दोस्तो तो अगर दोस्तो आप लोग भी गदर एक प्रेम कथा मुवी देखे होंगे तो कमेंट करके नीचे जरूर बताएं और जितने सनी पाजी के फैन है दोस्तो वो जो है वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सस्क्राइब जरूर करिए दोस्तो तो चलिए दोस्तो मैं आपको सारे सीन मैच करवाता हूँ आज मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तो 22 साल बाद कैसे दिखता है गदर एक प्रेम कथा का फिल्म सुटिंग लुकेशन दोस्तो और जिसमें दोस्तो जहां पर पाकिस्तान बनाया जाता है जब सनी पाजी आते हैं दोस्तो जब सकीना को लेके जाते हैं तो जो आप रोड देख रहे हैं दोस्तो इसी रोड से होते हुए लेके जाते हैं जो उनकी टरक रहती है दोस् से वो ट्रक निखाली जाती है जो हमें दिखाया जाता है फिल्म में पाकिस्तान दोस्तों तो आज मैं आपको पाकिस्तान दिखाने वाला हूं कि 22 साल बाद कैसे दिखता है पाकिस्तान तो ऐसा कुछ यहां का नजारा है और दोस्तों मैं आपको बता दूँ अभी मैं हूं उ गढ़ा इमामबाड़े तो यहां सेब़ी कोछ सीन्व लिय हुए वह सारे हूं में आपको एक एक करके मैच कराओंगा और यहां की पूरी डेटल से जानकारी भी दिँऊंगा दूस्तों वीडि dipping लास तक बने रहना वीडियो को स्कीप मत करना दोस्तों चैनल पर नहीं हुआ दोस्टों तो चंनल को सब्सक्राइब जरूरु कर लेना तो चलिए वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ आपको मैच कराता हूँ और आपको पूरी जानकारी भी दीता हूँ दोस्टों तो अभी देख सकते हैं आपर बड़ा इमाम बाड़े के पास हम पहुंच चुके हैं और यहाँ की जो scene लिए गया थे दोस्तो वे कर के match कर वाते हैं इसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं ये रूमी दर्वाजे का सीन है दोस्तों जो पीछले वाला हिस्सा है कुछ इस परकार का दिखता है और यहां से एक सीन लिया गया था मैं यहां पर स्क्रीन साट लगा रहा हूँ आप मैच कर सकते हैं कुछ इस परकार से यहां पर एक सीन लिया गया था दोस्तो और रुमी दर्वाजे का जिसमें आप सारी डिजायने मैच कर सकते हैं दोस्तो और थोस्तो एक सीन और यहां से लिया जाता है जो पाकिस्तानी फुलिस थी उनकी जो गारी आपस बलाष्ट की जाती है इस दर्वाजे की नीचे आप देख सकते हैं जो बीच वाला दर्वाजा आप सीन यहां पर मैच कर सकते हैं मैं स्क्रीन साट लगा रहा हूं और यहां से भी एक सीन लिया गया था कुछ इस परकार का आप देख सकते हैं और दोस्तों मैं आपको बता दूँ रूमी दर्वाजे से लिये गए थे और यहीं से दोस्तों जो आप रोड देख रहे हैं जहां से गाड़िया जा रहे हैं दोस्तों इसी रोड पे दोस्तों वो निखाली जाती है जो सकीना को लेकर जब सनी पाजी लेकर जाते हैं जो ट्रेक रहती है दोस्तों और यह टरक जो है दोस्तों यहीं से निखाली जाती है जिसमें दोस्तों आपको इमाम बाड़े का भी सीन देखने हो को मिलेगा जैसा कि आप देख सकते हैं इमाम बाड़े का कुछ इस परकार का नजा रहा है जो बहुत ही बहतरी नजा रहा है और यहां से भी एक सीन लिया जाता है दोस्तों एक गाड़ी को तो कुछ इस परकार का नजारा है जो आज भी हमको देखने को मिलता है और यहां से दोस्तों मैं चलूंगा जहां पर दोस्तों और सीन लिये गए थे आप यहां से जब जाएंगे लिप्ट साइड में दोस्तों आपको जो है तीले वाली म इडियो को स्कीप मत करना दोस्तों अभी मैं चल रहा हूं पकापुल की तरफ दोस्तों और वहां पर चलके वो सारे सीन आपको मैच करवाता हूं दोस्तों तो चलिए मैं आपको चलता हूं और नजारा दिखाता हूं दोस्तों तो फानली दोस्तों जैसा कि आप देख सकते यह पक्का पुल का नजारा है और यहीं पर दोस्तो जब इमाम बाड़ी की तरफ से वो बस निखाली जाती है तो यहां पर भी कुछ सीन लिए जाते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं यहां का नजारा है और यहां का दोस्तो यहां पर दोस्तो भी बलाष्ट किया जाता है जो कि आप देख सकते हैं यह गोमती नदी है दोस्तो और गोमती नदी पर दोस्तो यह पक्का पुल बनाया गया है जो अंग्रेजों के जबाने से यह है दोस्तो पुल तो कुछ इस परकार का नजारा है जो अंग्रेजों ने बनवाया था इस पुल को दोस्तो तो आज भी दोस् लिए गये थे दोस्तों मैं आपको एक एक करके मैच कराऊंगा यहां से दोस्तों आप देख सकते हैं जब एक सीन यहां से लिया गया था कुछ इस परकार का मैं आपको यहां पर स्क्रीन साट लगा रहा हूं दोस्तों आप मैच कर सकते हैं कुछ इस परकार का यहां पर भी ए तो आप देख सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यह जो आपको सीन देखने को मिल रहा है कुछ इस परकार का कैमरा उपर एंगल से लिया जाता है दोस्तों तो कुछ इस परकार का दिखता है जिसमें आज भी आपको फुल देखने को मिलता है दोस्तों तो ऐसा कुछ यहां में तब तक के लिए जय हिंज भारत